Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? सो गाइस, अभी मॉर्निंग का टाइम है, सुबह के 10 बजे हैं अभी, और मैं फटाफट से रेडी हो रही हूँ क्योंकि मुझे कहीं बाहर जाना है। आज मैं पूरा दिन बाहर हूँ, मतलब मुझे आते आते शाम या रात हो सकती है। सो मैं थोड़ा सा मेकअप कर रही हूँ क्योंकि बाहर रहूँगी तो और कोई वीडियो तो शूट नहीं कर पाऊँगी। सो मैंने सोचा चलो Get Ready With Me भी शूट कर लेती हूँ। होता है गाइज़, हम यूट्यूबर्स का यही होता है, कोई ना कोई कंटेंट तो चाहिए। तो मैंने सोचा रेडी जब होना ही है तो क्यों ना आप सबके साथ शेयर कर दूँ। बहुत ही मिनिमल सा मेकअप करना है, मतलब प्रेजेंटेबल लगे बंदा, ऐसा नहीं कि बहुत ओवर, और बिल्कुल स्किन केयर में भी नहीं जाना। तो मैं उसी हिसाब से मेकअप कर रही। मैंने स्किन केयर किया, आपने देखा। उसके बाद ये इस टाइम मैं ये रहने का बॉलीवुड फ़िल्टर प्राइमर लगा रही हूँ। मुझे ना बड़ा ही पसंद आ रहा है, ये बहुत ही स्मूथ कर देता है ये बेस को और ये पोर्स को भी फिल कर देता है। तो मैंने बहुत थोड़ा सा अमाउंट लगाया है प्राइमर का। और इसके बाद मैं ये माई ग्लैम का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। जी हाँ, ये कंसीलर मैं फाउंडेशन से पहले ही यूज़ करती हूँ क्योंकि इसका जो शेड है ना उसमें हल्का सा पीच ऑरेंज टच है, तो ये मेरा जो करेक्शन का काम कर जाता है इसी वजह से। और साथ साथ में आ, मेरा जो बेटा है वो आया था, पूछ रहा था मम्मा कितनी देर लगेगी। मैंने कहा बस थोड़ा सा टाइम और दे दो। तो मैं कंसीलर को अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ। थोड़ा सा कंसीलर मैंने लगाया है क्योंकि आजकल हो गई गर्मियाँ, ज़्यादा मेकअप करके बाहर जाओ ना तो भी मुसीबत ही हो जाती है। मतलब जहाँ स्वेटिंग या थोड़ा ऑयल आता है ना, मेकअप सब गड़बड़ाने लग जाता है। इसलिए ना मैं गर्मियों में हमेशा या तो बहुत कम मेकअप करती हूँ या करती ही नहीं हूँ। ज़्यादा मेकअप तो बिल्कुल करके मैं बाहर नहीं जाती क्योंकि यार कहीं ना कहीं मेकअप अगर बिगड़ गया ना पसीने की वजह से तो फिर फेस कितना बेकार लगता है, इसलिए। सो, मैंने देखो पहले माइग्लैम का कंसीलर लगाया और उसके बाद मेरा फेवरेट मेबलिन फिट मी का फाउंडेशन मैंने लिया, जिसमें मेरा शेड है वन टू एट वार्म न्यूड। ठीक है, मैं अब इसे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। मैंने फाउंडेशन की क्वांटिटी आप देख सकते हो बहुत कम ली, पहले फिंगर की हेल्प से ब्लेंड किया और ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अब इसको ब्लेंड कर दूँगी ताकि बहुत ही नेचुरल सा इफेक्ट दिखे। साथ में मैंने सेटिंग स्प्रे ज़रूर यूज़ किया क्योंकि मैं गर्मियों में करती हूँ ताकि फाउंडेशन बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और अब हल्का सा माइग्लैम का बनाना पाउडर यूज़ कर रही हूँ, बहुत हल्का सा, ज़्यादा नहीं, सिर्फ जहाँ जहाँ क्रीजेस के चांसेस हैं वहीं पर मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से पाउडर को पिक कर रही हूँ और अच्छी तरीके से उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि रगड़ूंगी तो फिर सब ख़राब हो जाएगा। और जब भी मैं बहुत जल्दी में होती हूँ और मुझे बहुत नेचुरल सी आईब्रो बनानी है ना, तो मैं अपना ये वेट एंड वाइल्ड का आईब्रो पैलेट उठाती हूँ और मैं जैसा आपने देखा ना, मैंने स्पूली में थोड़ा डार्क थोड़ा लाइट एंड जो उसमें वैक्स है तीनों को लिया और फटाफट से अपनी आईब्रोज पे चला दिया। बस इससे जो है ना बहुत ही नेचुरल सी आईब्रो मेरी जो है डिफाइन हो जाती है। आप देख सकते हो आपके सामने ही मैंने किया है। और मैंने अभी रिकोड का ब्लश अप्लाई किया जो कि बिल्कुल भी ना गर्मियों में दिक्कत नहीं देगा, मतलब स्वेटिंग भी आएगी तो दिक्कत नहीं होगी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा क्रीमी नहीं है। इसलिए मैंने हल्का सा रिकोड का ब्लश अप्लाई किया क्योंकि पाउडर ब्लश पता क्या होगा, अगर मैं सिर्फ पाउडर ब्लश लगाऊंगी वो थोड़ी देर में हट जाएगा तो फिर वो ब्लश वाला इफेक्ट नहीं दिखेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा ये रिकोड का ब्लश अप्लाई किया। और उसके बाद हल्का सा आई मेकअप करना था तो मैंने ये माई ग्लैम का ये जो मिनी आई शेडो पैलेट है इसको लिया और किस तरीके से आई मेकअप कर रही हूँ आप देख सकते हो, मतलब हल्का सा मैंने स्मोकी इफेक्ट दिया। आईलाइनर नहीं लगाने वाली तो मैंने इसमें से ही जो डार्क शेड था उसको लिया और ब्रश की हेल्प से एज अ आईलाइनर ड्रॉ कर दिया। फिर मैंने रिकोड का काजल अप्लाई किया और उसके बाद उसको स्मच कर दिया लाइट ब्राउन शेड से। एंड फटाफट से अब मैंने मस्कारा लगाया और मैंने कॉन्टोरिंग कर ली थोड़ी सी। पहले सोचा था नहीं करूँगी, फिर मैंने कहा चलो यार थोड़ी सी हल्की सी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने माई ग्लैम का ब्राउन्जर यूज़ किया। बहुत ही अच्छा ब्राउन्जर है ये, मुझे बहुत पसंद है माई ग्लैम का ये ब्राउन्जर। और उसके बाद मैंने मेबलिन फिटमी का ब्लश लिया, हल्का हल्का सा ब्लश अप्लाई कर लिया अपने ब्लश के ऊपर। फिर स्विस ब्यूटी का सेटिंग स्प्रे एक बार फिर से मैंने अप्लाई किया और उसके बाद मैं यहाँ पर ये स्विस ब्यूटी का मूज हाइलाइटर लगा रही हूँ, वो भी अपने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। मूज हाइलाइटर है ना तो ब्रश से उतना अच्छा पिक नहीं होता, और जब इस तरीके से लगाती हूँ यार बहुत एकदम ना नेचुरल वाला ग्लो लगता है, कोई चंकी पार्टिकल इसमें नहीं है। मुझे ये हाइलाइटर बहुत पसंद आया है। फिर मैंने अब ये लिप लाइनर लिया थोड़ा डार्क कलर का, इससे मैं ना थोड़ा मोटा मोटा लिप लाइनर लगाऊंगी क्योंकि यार पूरा दिन बाहर रहना है, लिपस्टिक अगर हट भी जाए तो एक लिप्स पे ना अच्छा सा स्टेन दिखना चाहिए। तो इस वजह से मैं क्या करती हूँ, थोड़ा मोटा मोटा डार्क कलर का लिप लाइनर लगा लेती हूँ, उसके ऊपर मैं न्यूड लिपस्टिक लगा लेती हूँ। सो मेकअप मेरा डन हो गया गाइस। तो आज ना चलो मैं आपको दिखाती हूँ जब मैं पूरा दिन बाहर रहती हूँ तो मैं अपने साथ क्या क्या सामान ले जाना पसंद करती हूँ। तो यहाँ पर ये मेरा बैग है, काफ़ी स्पेशियस बैग है। कौन सा बैग है मैं अभी आपको बाद में बताऊँगी। तो मैंने सबसे पहले इसमें अपने स्पेक्स रखे, गर्मी बहुत है भैया, पानी ले जाना बहुत ज़रूरी है, अपनी पानी की बॉटल रखी, अपना मैंने यहाँ पे पावर बैंक भी रखा, कॉम्ब रखी क्योंकि बाल बिगड़ेंगे तो अपने पास कॉम्ब होना चाहिए, एक हैंडी मिरर रखा फेस वगैरह देखने के लिए। देन उसके बाद मैंने अपनी जो लिपस्टिक लगाई है उसको रखा टचअप के लिए। एंड देन अब मैंने यहाँ पे ना ये फ्रूट थोड़ा कट करके रखा है क्योंकि टाइम पे टाइम कभी भूख लग जाए तो यार कुछ ना कुछ अपने पास ऑप्शन ज़रूर रखो, हमेशा नहीं देखना चाहिए बाहर कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा। सो, मैंने फ्रूट्स रख लिए, अपना माइग्लैम का बनाना पाउडर रख लिया टचअप के लिए, और थोड़े से मैंने ये दो पैकेट चिप्स रख लिए, अपना क्लच रख लिया जिसमें थोड़ा कैश भी होता है, कार्ड्स वगैरह, साथ में स्क्रंची और ये क्लचर रख लिया क्योंकि गर्मी ज़्यादा लगी तो अपने बालों को बांध लूँगी, हाफ टाई कर लूँगी। तो इस तरीके से ये सामान मैं आज लेके जाने वाली हूँ। और बाकी स्पेस आप देख सकते हो कितना ज़्यादा है, अभी आप इसमें अम्ब्रेला रख लो और कुछ भी रख सकते हो। सो गाइज़ ये जो मेरा बैग है it's from Zouk. Guys मैंने ना ज़ूक के बैग्स की बहुत तारीफ़ सुनी थी, तो एक बार मन होता है ना यार हम भी ट्राई करके देखते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसा है यार, सब इसके बारे में इतना अच्छा अच्छा बोलते हैं। तो मैंने ना ये वाला बैग ऑर्डर किया। मुझे बैग चाहिए था थोड़ा थोड़ा सा ट्रैवल पर्पज़ से जिसमें काफ़ी सारा सामान आ सके, तो मैंने ये वाला बैग ऑर्डर किया। वैसे एक ऑफिस बैग है, अगर आपको डेली ऑफिस पर्पज़ से कोई बैग चाहिए आपके लिए तो ये बहुत ही अच्छा रहने वाला है। इसमें आप laptop, lunch box, water bottle और पता नहीं दुनिया जहान का काफ़ी सामान रख सकते हो, अपनी फाइल्स वगैरह, मतलब इतना स्पेसियस है ये बैग।
बाकी अगर क्वालिटी की बात करूँ, क्वालिटी एकदम इसकी मस्त नंबर वन क्वालिटी है एंड ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, पीटा अप्रूव्ड है एंड इसमें जो भी मटेरियल यूज़ किया है ये वीगन है, बिल्कुल वीगन बैग है ये। इसके अंदर जो लाइनिंग है वो वाटर रेसिस्टेंट है एंड जिप की क्वालिटी भी आप देख ही सकते हो बहुत ही अच्छी है, बैग की फिनिश भी बहुत अच्छी है। अच्छा गाइज, मेरा मानना है कि अगर आप सही चुनोगे ना तो बैग आपके लिए एक फंक्शनल गिफ्ट है और अगर आप गलत चुनोगे तो एक शो पीस के अलावा वो कुछ भी नहीं है। सो, किस तरीके का बैग हमें चुनना चाहिए? स्टाइलिश, ऑफ कोर्स स्टाइलिश तो होना ही चाहिए, स्पेशियस होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग एंड स्टडी होना चाहिए। That's a true bonus guys. Screen पे जो कूपन कोड आपको दिख रहा है, अगर आप इसका यूज़ करोगे तो Zouk की नेक्स्ट परचेजिंग पे आपको ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो कूपन कोड को यूज़ करना मत भूलना अगर आप नेक्स्ट परचेजिंग पे ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट चाहते हो। सो मैं हो गई हूँ रेडी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you, tata, bye bye.